थोड़ा सा इंग्लिश आपके पास है तो आप जा सकते हैं दुबई 2500 दरहम से 4000 दरहम तक आप कमा सकते हैं। चलिए, अगर आप भी विदेश जाना चाहते हैं, कंपनी का इंतजार है, सऊदी दुबई के लिए बिल्कुल इंतजार है, और कंपनी ऑफिस ऑफिस जाकर थक चुके हैं, मेडिकल कराते कराते हो गए हैं परेशान, तो अब आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आइए ना पटना में और पंद्रह दिन में भेजवाएंगे आपको। चलिए विस्तार से जानेंगे। यहाँ पे कई लिस्ट हम आपको दिखाने वाले नहीं है, मात्र तीन तीन डेट है और तीन डेट में कौन कौन सा जॉब लगने वाला है ये हम जानेंगे। अगर आप पढ़े लिखे हैं तो भी जा सकते हैं, अच्छा वहां से सैलरी कमा सकते हैं पच्चीस सौ से चार हजार तक, और नहीं पढ़े लिखे हैं तो भी आप आराम आराम से यहाँ जा सकते हैं। चलिए विस्तार से जानेंगे। सबसे पहले सर स्वागत है आपका।
मेरा नाम देवेश मिश्रा हुआ।
जी।
मैं पाटलिपुत्रा ओवरसीज से हूँ।
जी।
ये आपको शोभा मॉडुलर कंपनी का है 21 तारीख के डेट में, जो कि हमें जनरल हेल्पर चाहिए फैक्ट्री के लिए, मतलब फैक्ट्री के अंदर काम है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इसमें आपको 900 से लेके फ्री फूड है, ठीक है, ओटी है, खाना फ्री है।
नौ सौ प्लस ओटी है, उसके बाद से खाना फ्री है। चलिए।
लॉ लॉन्ड्री मैन चाहिए, जिसको थोड़ा सा आ, मशीन आता है उसका बड़ा बड़ा मशीन, जिसको ऑपरेटिंग थोड़ा सा मालूम होना चाहिए।
हाँ, जो कपड़ा धोने वाला होता है। लेकिन इसमें कौन सा लोग जा सकता है? लॉन्ड्री मैन में कौन सा लोग, जो पढ़े लिखे या
ओनली मशीन ऑपरेटर नहीं मशीन ऑपरेटर जो मशीन चलाता
जो मशीन चलाता है वो लोग जा सकता है यहाँ पे?
हाँ हाँ, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है, वो सब मशीन ऑपरेटिंग ऑलरेडी वो लोग बता भी देते हैं वहाँ पे, लेकिन लॉन्ड्री मैन के ही नाम से जाना होगा।
अच्छा जी, अच्छा अच्छा। हाँ हाँ।
और पेंट्री बॉय है।
पेंट्री बॉय क्या है सबसे पहले ये हमें बता दीजिए, बहुत दर्शक नहीं जानते हैं।
पेंट्री बॉय ये है कि थोड़ा सा बेसिक इंग्लिश उसको नॉलेज आना चाहिए।
हाँ।
ऑफिस के अंदर उसको थोड़ा सा कॉफ़ी चाय वगैरह सर्व करने की फाइल अगर इधर कोई मांगा तो उसको थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए, इंग्लिश में लिखा क्या है, कौन सा प्रोजेक्ट का फाइल है।
फाइल उइल लेकर इधर उधर जाने के लिए। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो उसकी सैलरी हज़ार से बारह सौ के बीच में लगेगी, ओटी भी है और फ्री फूड भी है।
वाह जी वाह। ये कब है?
ये आपको है इक्कीस दस को, शोभा मॉडुलर कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है।
शोभा तो बहुत बड़ा कंपनी है। एक सवाल बनता है, एज क्या चाहिए इसको?
इसको एज चाहिए उन्नीस साल से लेके तीस साल तक,
उन्नीस साल से नया हो या पुराना हो कोई लेना देना नहीं है।
कोई लेना देना नहीं है। उन्नीस से तीस के बीच में ये एज होना चाहिए।
हाँ हाँ।
और ये शोभा मॉडुलर कंपनी है, हाँ दुबई के लिए हो गया।
ये दुबई के लिए हो गया। हम्म।
और ये कंस्ट्रक्शन नहीं है, एक्चुअली में फैक्ट्री के अंदर काम करना है।
फैक्ट्री में काम करना है, अंदर फैक्ट्री के अंदर आना, धूप देख, धूप से भी बचना है।
और एक दुबई की और दूसरी कंपनी है जो हम सत्ताईस को करने जा रहे हैं, जो नापको है, ये फायर फाइटिंग की बहुत सी बड़ी कंपनी है।
जी जी जी। दुबई की।
इसमें हम पंद्रह साल से काम कर रहे हैं, पंद्रह साल से लड़के भेज रहे हैं।
वाह।
महीने में सौ से डेढ़ सौ लड़के मेरे यहाँ से फ़्लाइट करते हैं नापको के लिए।
जी।
तो ये फायर फाइटिंग की कंपनी है।
कौन कौन सा ट्रेड क्या है?
इसमें ट्रेड है आपको पाइप फिटर और फायर फाइटिंग टेक्नीशियन, प्लम्बर और फायर फाइटिंग चार्ज हैंड है, फायर फाइटिंग फोरमैन है।
जी। हाँ।
आप ड्यूटी आठ घंटे का ड्यूटी रहता है।
और इसमें इसमें ड्यूटी कितना घंटा करना है सर?
आठ घंटे के आधार वाइज आप कितना भी काम करते हैं उसका ओवर टाइम मिलेगा।
अच्छा ये ये इंटरव्यू चलेगा ये इंटरव्यू चलेगा क्लाइंट के द्वारा इंटरव्यू चलेगा?
यस सर सारे इंटरव्यू
टोटल दुबई से इसी कंपनी नापको कंपनी के क्लाइंट आ रहे हैं, वही इंटरव्यू लेंगे, यहीं आपको सैलरी लगाएंगे, यहीं सारा चीज़ आपका ऑन the paper होगा सेम डेट में।
जी।
तो ये हाँ, ओवर टाइम है इसमें।
जी, इसमें भी ओवर टाइम है। हम्म हम्म।
सैलरी है आपका पाइप फिटर का पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ के बीच में, जितना नॉलेज है अट्ठारह सौ तक उठा सकते हैं, यही फाइनल होगा सैलरी।
वाह जी। जी।
फायर फाइटिंग टेक्नीशियन का है पंद्रह सौ से अट्ठारह सौ, प्लम्बर का है तेरह सौ से पंद्रह सौ, फायर फाइटिंग चार्जेंट का दो हज़ार से तीन हज़ार के बीच में लगेगा।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। वाह जी।
पाइप फायर फाइटिंग फोरमैन है तीन हज़ार से पैंतालीस सौ के बीच में उनका लगेगा।
अब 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 एक सवाल बनता है यहाँ के फोरमैन के लिए बहुत से लोग इंतजार कर रहे हैं जो विदेश से आए हैं काम करके, वो भी चा, चाहते हैं कि हम फोरमैन में चले जाए, उनके लिए ये जा सकते हैं क्या?
आराम से जा सकते हैं,
यानी वो दोबारा जाकर फोरमैन में तीन हजार से पैंतालीस सौ दरहम कमा सकते हैं ना?
सौ तक उठा सकते हैं, दिरहम करा सकते हैं।
वाह जी वाह।
जितने भी फोरमैन बैठे हुए हैं फायर फाइटिंग का नॉलेज वाले, फायर फाइटिंग चार्जेंट भी, वो आराम से आएँ और आके अपना इंटरव्यू फेस करें इस कंपनी में, नापको में।
हाँ हाँ। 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 अच्छा सर, काम कितना दिन में हो जाएगा, क्योंकि वो बहुत मशहूर कंपनी है।
ये आपको पंद्रह से बीस दिन में फ़्लाइट देंगे हम, पंद्रह से बीस दिन में इसका हम फ्लाइट देंगे नापको का।
अगर वो इंटरव्यू निकाल देता है तो आप पंद्रह से बीस दिन में यहाँ से उड़ा देंगे उनको।
हाँ हाँ, एकदम।
हाँ।
ये नापको कंपनी, ठीक है।
हाँ।
और हमारे पास तीसरी कंपनी है जो 28 तारीख को हम करेंगे, ये सऊदी की कंपनी है, सऊदी की बड़ी कंपनी।
बस सऊदी से बहुत कम आता है यहाँ पे।
सऊदी के अभी तो काम ही नहीं आ रहा है। और ये जो अल्कोर कंपनी सऊदी अरबिया की हमारी है, ये क्लाइंट सऊदी से आएंगे, फेस टू फेस इंटरव्यू 28 अक्टूबर को है, इसका डायरेक्ट अल्कोर का वीज़ा हम लोग देंगे।
जी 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 जी। हाँ हाँ। जी। वाह, इसी कंपनी का वीजा।
इसी कंपनी का, बहुत लोग अदर कंपनी का वीज़ा देता है, ये वो ऐसा नहीं है।
थोड़ा ट्रेड के बारे में हमें दिखा दिए, दर्शक थोड़ा जानना चाहे।
ट्रेड देखिए, पाइप फैब्रिकेटर है, पाइप फिटर है, स्ट्रक्चर फैब्रिकेटर है।
हाँ। नहीं, ऐसे करके बता दीजिए, पाइप फैब्रिकेटर का कितना सैलरी होगा?
पाइप फैब्रिकेटर का है पंद्रह सौ से उन्नीस सौ के बीच में लगेगा।
Over time free food.
Over time और फ्री फूड है।
वाह जी।
पाइप फिटर है बारह सौ से पंद्रह सौ, स्ट्रक्चर फैब्रिकेटर है पंद्रह सौ से उन्नीस सौ, स्ट्रक्चर फिटर हैं आपको बारह सौ से पंद्रह सौ, ग्राइंडर हैं बारह सौ से तेरह सौ, OT free food, pipe insulator हैं एक हज़ार से ग्यारह सौ के बीच में लगेगा।
आठ घंटे का
प्लस आपको सीट मेटल फिटर है, सीट मेटल फैब्रिकेटर है जो कि एक हज़ार से बारह सौ और एक हज़ार से चौदह सौ तक लगेगा।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और मैकेनिकल हेल्पर इसमें भी है नौ सौ से एक हज़ार तक ओटी और फ्री फूड रहेगा।
जी जी।
स्काफोल्डर है आपको और प्लस वेल्डर है सिक्स जी आर्क एंड टीक का, इसमें सत्रह सौ से उन्नीस सौ तक सैलरी लगाया जाएगा वेल्डर लोगों का।
हम्म। हम्म हम्म।
रिगर
रीगर है, ट्यूबी कार्ड मस्ट है, ठीक है, रीगर का सत्रह सौ से उन्नीस सौ इनका भी सैलरी लगेगा, ओटी है और फ्री फूड है।
वाह हाँ हाँ। ये ड्यूटी कितना घंटा इसमें करना है?
आठ घंटे का ड्यूटी है।
उसके बाद से ओवर टाइम है।
ओवर टाइम उसके बाद से ही होता है,
खाना रहना फ्री
हाँ।
खाना रहना सब कुछ इसमें फ्री है,
मेडिकल इंश्योरेंस सब
वाह।
ठीक है, मेडिकल वगैरह, इंश्योरेंस इन लोगों का जो भी होता है as the Saudi norms rule के अनुसार इन लोगों को इस कंपनी में सारे वो फैसिलिटी मिलेगी।
नहीं, एक आपने दिखाया था शोभा कंपनी जो कहीं ना कहीं बहुत नामी जानी कंपनी है और फैमिली यानी पत्नी के लिए बहुत कुछ करती है, उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बनाइए, बता दीजिए।
देखिए, शोभा जो मॉडलर है, जैस मतलब जो लड़के शादीशुदा हैं उनकी मैरिज सर्टिफिकेट होनी चाहिए, पत्नी के नाम से अकाउंट होना चाहिए।
जी जी। हाँ। हम्म।
हर महीने ये मॉडलर जो शोधा शोभा कंपनी है, पत्नी को 2000 पर्सनल उसके अपने मेंटेनेंस के लिए देती है Shobha company per month.
हम्म। हम्म। Per month. वाह जी वाह।
प्लस अगर उसके बच्चे हैं उनके पढ़ाई लिखाई के लिए भी 2000 से लेके बीस
हाँ।
नहीं नहीं दस हज़ार एक बच्चे का दो लड़के का बीस हज़ार।
बीस हज़ार तक साल में। हाँ, एक बच्चे का आपको दस हज़ार साल में पढ़ाई के लिए देगा एक बच्चे का।
वाह।
दूसरा बच्चा है अगर तो बीस हज़ार रुपया उस पत्नी के अकाउंट में आएगा, पत्नी का अकाउंट होना चाहिए,
दस दूना बीस।
हाँ।
ठीक है। तो ये शोभा इस तरह की कंपनी है। और ये मतलब आपको जैसे शोभा अभी चल रहा है ना कंस्ट्रक्शन, ये कंस्ट्रक्शन नहीं, शोभा मॉडलर इंडस्ट्री है।
हम्म हम्म।
ये फैक्ट्री के अंदर लड़के लोगों को बड़ा सा ग्राउंड के अंदर, मतलब ये होगा फैक्ट्री, उसके अंदर काम करना है, धूप में या बाहर नहीं।
हम्म।
तो शोभा के अंदर बहुत फैसिलिटी है और 21 दस को हम लोग शोभा को करने जा रहे हैं।
यानी तीन दिन इंटरव्यू होगा, 21 तारीख को, 27 तारीख को और 28 तारीख को।
27 को 28 को तीन दिन सब 10 बजे से स्टार्ट हो जाएंगे।
समय क्या रहेगा सर? चलिए, इससे इससे पहले एक चीज और बताएगा, कहीं दूर दूर से लोग आ रहे हैं, उनके लिए आपके पास क्या व्यवस्था है? कोई अपने घर नहीं जा सकते हैं।
सब सब लॉज मिलेगा रहने।
सब हम लोग लॉज वगैरह का व्यवस्था कर देते हैं। मान लीजिए इनकेस कोई लड़का अगर रात को रुक गया, गाड़ी नहीं
हाँ।
कोई दूर से आ रहा है।
मिली या रात में गाड़ी नहीं है, तो लॉज का हम लोग गेस्ट हाउस का व्यवस्था कर देते हैं। रात में रुक जाता है लड़का, कोई दिक्कत नहीं होती है।
हाँ। चलिए, अगर आप भी जाना चाहते हैं दुबई सऊदी तो बिल्कुल इंतजार ना करें। गोपालगंज सिवान तो वैसे बहुत कंपनियां हैं और उसका उस, बहुत ऑफिस है और उस उस ऑफिस में कई बार जा जाकर मेडिकल करा करा कर आदमी परेशान हो जाता है, थक जाता है। तो आइए एक बार पटना में, यहाँ पे मेडिकल होगा, उसके बाद से फ्लाइट होगा कि फिर उसी तो वहाँ के तरह direct flight.
Flight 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 flight.
क्या कहिएगा जाते जाते?
मैं मैसेज दूंगा कि वो ऐसे लोगों से बचें जिन लोगों को कोई ये नहीं है।
लगा
हम लोग शोभा का काम कर रहे हैं, नापको का सारे लोग जानता है, सिवान गोपालगंज कहीं भी पूछिएगा नापको का हम लोग काम करते हैं। और शोभा इसमें आपको मेडिकल अगर फिटनेस हो गए सिलेक्शन के बाद तो 15 से 20 दिन में आपको हम वीज़ा देंगे, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा।
जी जी।